Principal government medical college Jammu doctor Shashi Sudan ने आज एक सरकारी हैंडआउट के ज़रिए कहा है कि जितनी भी एपिडेमियोलॉजिकल स्टडीज़ की गई हैं, उसमें सार्स कोव टू के वेरिएंट्स सेकेंड वेव के लिए भारत में जो रिस्पॉन्सिबल थे अमवात के लिए, वही जम्मू कश्मीर में भी रिस्पॉन्सिबल हैं। उन्होंने ये कहा है कि जो एकदम से सडन इंक्रीज़ हुआ कोविड रिलेटेड अमवात का जम्मू कश्मीर में और ख़ासकर जम्मू में, वो B one six one seven two variant की वजह से हुआ है और इन्होंने कहा कि ये हमने पहले भी कहा था और स्टडी में भी यही निकला है। डॉक्टर शशि सूदन ने यह भी कहा कि कोविड पॉजिटिव सैंपल्स को रूटीनली हम लोग Indian SARS CoV two consortium of genomics में जीनोमिक सीक्वेंसेस और एनालिसिस के लिए भेजते हैं कि कौन से वायरस सर्कुलेट कर रहे हैं और कौन से वेरिएंट सर्कुलेट कर रहे हैं। डॉक्टर सूदन ने यह भी कहा कि जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास आई है कि जो इंक्रीज इंक्रीज ट्रांसमिसिबिलिटी थी कि बहुत ज़्यादा लोग इन्फेक्ट हुए और अमवात जो मई के महीने में बहुत ज़्यादा हुई वो वेरिएंट ऑफ कंसर्न की वजह से हुई। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि जो कोविड नाइन्टीन के पॉजिटिव सैंपल्स का डाटा जो department of microbiology GMC Jammu से national centre for disease control Delhi भेजा गया जेनेटिक सीक्वेंसिंग के लिए, उसमें से 68.5 परसेंट जो जो जिन पेश, जो पेशेंट्स पॉजिटिव टेस्ट हुए उनमें B one six one seven two variant corona virus का मिला है और जिसको डबल म्यूटेंट भी कहा जाता है और उसको variant of concern World Health Organization ने क्लासीफाई किया है। प्रिंसिपल मेडिकल कॉलेज ने यह भी कहा कि मॉर्टलिटी रेट जो पेशेंट्स में हाई डेंसिटी यूनिट जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का जो जो जिसमें पेशेंट्स एडमिट हुए वो 62.5 परसेंट है। यानी आधिकारिक तौर पर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज ने आज ये माना है कि मॉर्टेलिटी रेट उन पेशेंट्स का जो हाई डेंसिटी यूनिट में एडमिट हुए बासठ पॉइंट पाँच प्रतिशत था। यानी 100 में से बासठ पॉइंट पाँच प्रतिशत लोग अगर एच डी यूनिट में एडमिट हुए तो उनकी जान हम नहीं बचा सके। In those infected with the variant of concern with a very high number of young patients, बहुत बड़ी तादाद थी यंग पेशेंट्स की, और indicating the higher public health implications of the variant. Doctor Sharma further added that Jin patients को एडमिट किया गया 58.4 परसेंट में B one six one seven point two था, वेरिएंट ऑफ कंसर्न था, बाईस पॉइंट सैंतालीस प्रतिशत में बी वन म्यूटेशन थी, छः पॉइंट चौहत्तर परसेंट में बी वन वन म्यूटेंट था, तीन पॉइंट सैंतीस प्रतिशत में B one six one seven one variant था और एक पॉइंट एक परसेंट में B one one seven U K variant था। उसके अलावा इन्होंने ये भी कहा कि 2.24 परसेंट जो पेशेंट एडमिट हुए उनमें कोई म्यूटेंट था ही नहीं।
यानी बात यहाँ आकर ठहरी कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू के प्रिंसिपल डॉक्टर शशि सूदन ने कह दिया कि जम्मू के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के हाई डेंसिटी यूनिट में जिन लोगों की मौत कोविड 19 के कारण हुई, वो सिर्फ इसलिए हुई क्योंकि उन लोगों को कोविड 19 के उस वेरिएंट ने इन्फेक्ट किया था जिस वेरिएंट को WHO ने वेरिएंट ऑफ कंसर्न कहा है, यानी B one six one seven two. ये एपिडेमोलॉजिकल है और इन्होंने इस स्टडी की बात की है। और जब हम स्टडी की बात करते हैं तो स्टडी में कोई भी आपने स्टडी करानी हो, मिसाल के तौर पे आप इस टाइम जब ये कोविड नाइन्टीन के का ये जो सेकंड वेव है, ये वेव नीचे आई है, हालांकि आज भी जो हमारे पास सरकार की तरफ से एक कोविड का मीडिया बुलेटिन आया है उसमें भी लगभग आप समझ लीजिए 15-16 के करीब करीब लोगों की मौत हुई है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि फर्स्ट वेव जब जम्मू में आई थी तो 15 लोगों की मौत, 16 लोगों की मौत, 17 लोगों की मौत दिन का आंकड़ा होता था। तो इसका मतलब अभी भी कोई ये कहे कि वेव नीचे आई है या इन्फेक्शन कम हुआ है, जाहिर सी बात है इन्फेक्शन को रोका है हमने, लेकिन फर्स्ट वेव में जितनी मौतें लगभग रोज़ हो रही थी उतनी ही मौतें इस समय जब ये वेव नीचे आई है आज भी हो रही हैं। तो पहली बात तो ये समझना कि अपना अपने गार्ड्स को लोअर करना, मास्क छोड़ देना, मास्किंग नहीं करना, ये अभी भी अक्लमंदी नहीं है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि आप सारे का सारा इल्ज़ाम अब जो है वायरस के वेरिएंट पर डाल दिया गया है और साफ तौर पर अभी कह दिया गया है कि कोई भी गलती, कोई भी कमी, कोई भी कमज़ोरी हमारे अपने सिस्टम में नहीं थी। सारी गलती जो है इस चीज़ की है कि वेरिएंट ऑफ कंसर्न आ गया था और वेरिएंट ऑफ कंसर्न के आने की वजह से ये तमाम अमवात हुई हैं। वेरिएंट ऑफ कंसर्न आया और 31 मई को वेरिएंट ऑफ कंसर्न चला गया। जून से आप जानते ही हैं कि अनलॉकडाउन की प्रक्रिया शुरू हुई है और आहिस्ता आहिस्ता बाकी भी अनलॉकडाउन जो है वो स्टार्ट हुआ है। अगर वेरिएंट ऑफ कंसर्न है तो एक बात ज़रूर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के स्टाफ और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के में जितना प्रशासन प्रशासन के लोगों के पास पहुंचाना चाहेंगे और साथ में ही वही बात कोशिश करेंगे कि गवर्नमेंट तक भी पहुंच जाए। वो बात बेसिकली यूँ है कि आज भी अगर हम बात करें तो आज भी हमारे पास बहुत अच्छी खासी तादाद में वो पेशेंट हैं जो होम आइसोलेशन में हैं। मैं अगर जम्मू की बात करूं तो इस समय जम्मू में एक्टिव पॉजिटिव 2144 केसेस हैं और तीन सौ सत्ताईस लोग आज रिकवर हुए हैं और 1115 अमवात जम्मू में हो चुकी हैं।
अब 2144 लोग जम्मू में कोविड पॉजिटिव हैं, पाँच सौ दो सौ सतासी उधमपुर में, पाँच सौ चौहत्तर रजौरी में, 994 केसेस इस समय डोडा में एक्टिव पॉजिटिव केसेस हैं डोडा में, 158 कठुआ में, 330 सांबा में, 171 किश्तवाड़ में, 820 पुंछ में, तीन सौ सतासी रामबन में, एक सौ सतवंजा रियासी में और 6022 लोग जम्मू डिवीजन में अभी भी कोविड पॉजिटिव हैं, होम आइसोलेशन में हैं, अस्पतालों में हैं, अभी भी छः सौ, छः हज़ार बाईस लोग हैं जो कोविड पॉजिटिव हैं। क्या इनमें वेरिएंट ऑफ कंसर्न है या नहीं है? अगर इनमें वेरिएंट ऑफ कंसर्न है तो क्या हमको अनलॉकडाउन करना चाहिए था? क्योंकि आपका प्रेस नोट कहता है कि ट्रांसमिसिबिलिटी जो है वो वेरिएंट ऑफ कंसर्न की बहुत ज़्यादा है। अगर ट्रांसमिसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है तो आपसे ये भी समझना चाहेंगे कि जो कोविड वार्ड्स के अंदर अटेंडेंट पेशेंटों के साथ रह रहे थे, उन लोगों ने कोविड को कितना बाहर फैलाया, वो भी आपको स्टडी करनी पड़ेगी, वो भी लोगों को बताना पड़ेगा। और अगर तमाम अमवात वेरिएंट ऑफ कंसर्न से हुई हैं तो जिस घर के लोग अपने परिजन को लेकर मेडिकल कॉलेज के कोविड वार्ड में उसकी तीमारदारी कर रहे थे, उन लोगों ने बाहर निकलकर कितने लोगों को कोविड पॉजिटिव किया होगा, क्या इसका कोई डाटा आपके पास है? आपने कितने लोगों की जान रिस्क पर डाली जब आपने ये इजाज़त दी कि आप जाइए जी, आपको इजाज़त है, आप अपने कोविड पॉजिटिव पेशेंट के साथ जो है वार्ड में रह सकते हैं। कितनी ख़तरनाक, किस मतलब कितना, कितनी ज़्यादा गैर जिम्मेदारी वाला काम आपने किया है। अगर आप खुद कहते हैं कि ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न था, जिस वेरिएंट ऑफ कंसर्न के कारण गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में 440 लोगों ने मई के महीने में अपनी जान गंवाई, मतलब ये सीधा सवाल है और मैं उम्मीद करूंगा प्रशासन इस सवाल का जवाब देगा। मैं उम्मीद करूंगा कि एमडी एनएचएम ज़रूर पूछेंगे मेडिकल कॉलेज से कि खुदारा आप मुझे ये बताइए कि आपने कितने लोगों को, क्योंकि वेरिएंट ऑफ कंसर्न आपने कहा है और वेरिएंट ऑफ कंसर्न एचडीयू में ही पेशेंट थे जो वेरिएंट ऑफ कंसर्न से इन्फेक्टेड थे, बाकी नहीं थे, इसका डाटा आपके पास होना चाहिए, उसको भी शेयर कीजिए। और वो जो B one six one seven two ज़बरदस्त ट्रांसमिसिबिलिटी जिसकी थी, तो वो जो अटेंडेंट थे, जो जब वो वार्ड से बाहर निकल रहे थे, सभी तो मारुति कार वाले नहीं थे, सभी तो फाइव स्टार कारों में नहीं आ रहे थे, बड़ी तादाद में तो वो लोग थे जो ऑटो का इस्तेमाल कर रहे थे, बड़ी तादाद में जो वो लोग थे जो स्कूटर बाइक के ऊपर आ रहे थे, उन लोगों ने कितने लोगों को इन्फेक्ट किया होगा, जिस लोकेलिटी में वो लोग रहते होंगे। आपने कहा है, मैं नहीं कह रहा हूं, आप कह रहे हैं कि वेरिएंट ऑफ कंसर्न था, तो कितने लोगों को उन लोगों ने इन्फेक्ट किया होगा? और क्या आपको नहीं लगता कि principal secretary health and financial commission health and medical education को इस पर बाज़ाब्ता एक इंक्वायरी कमेटी बिठाकर मालूम करना पड़ेगा कि ये गैर जिम्मेदार फैसला किसने किया था कि आप कोविड पॉजिटिव पेशेंटों के अटेंडेंटों को इजाज़त दे रहे थे कि आप वार्ड्स के अंदर जाइए। When the variant of concern was circulating, when the variant of concern was causing deaths in Government Medical College Jammu, who was the one who allowed that attendants be allowed inside the wards? कौन था?
जवाब तो आपको देना होगा, क्योंकि आज आपने खुद कहा है, माना है कि B one six one seven two जो है ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न जो है जिस, जिसकी, जिसकी वजह से अमवात हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हुई हैं। आपने साफ तौर पर यह कहा है किसी की कोई गलती नहीं, हमारे पास इक्विपमेंट था, हमारे पास सब कुछ था, सिर्फ B one six one seven point two अगर नहीं आया होता तो इतनी अमवात भी नहीं होती। इतना खूबसूरत तरीका पल्ला झाड़ने का, वो भी जब आप एक इंपॉर्टेंट पोजीशन पर है और ये पल्ला झाड़ने का है। Either you will have to accept that ठीक है वेरिएंट ऑफ कंसर्न था और वेरिएंट ऑफ कंसर्न के होते हुए हम लोगों के पास इक्विपमेंट की भी कमी थी, हम लोगों के पास बाईपैप्स नहीं थे, हम लोगों के पास पर्याप्त मात्रा में जो कुछ हमको चाहिए था, जो डॉक्टर्स मांग रहे थे, वो हमारे पास नहीं था, हमारे पास टेक्निकल स्टाफ की कमी थी, नर्सेज की कमी थी। ये भी तो मानिए। जब आप ये सब चीज़ें साथ में मानेंगे तो एक आम आदमी जो है उसका मन शांत होगा, उसको लगेगा कि ठीक है, अब बात बिल्कुल सही है कि वेरिएंट ऑफ कंसर्न भी था और ये कुछ कमजोरियां भी हमारे यहाँ पर थी जिन कमजोरियों के चलते अमवात ज़रा ज़्यादा हुई। लेकिन आप जब कहेंगे सारा इल्ज़ाम डालेंगे वेरिएंट ऑफ कंसर्न के ऊपर, तो एक आम आदमी जिसने गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज को सुबह से लेकर शाम तक देखा है, जो नेशनल चैनलों के उन बड़े कैमरों से सिर्फ कुछ तस्वीरें कैद करने की आदत जिनको होती है वो हमें नहीं है, बल्कि हम तो 24/7 आपके साथ संपर्क में रहते हैं, मालूम करते रहते हैं कि क्या हो रहा है। क्या गवर्नमेंट एक ऑडिट करेगी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू की माइक्रोबायोलॉजी लैब का? क्या गवर्नमेंट एक ऑडिट करेगी कि कौन लोग हैं जिन लोगों ने टेस्टिंग की है पूरे टाइम माइक्रोबायोलॉजी लैब में, कौन लोग हैं जिन लोगों ने सैंपल्स कलेक्ट किए हैं? एक, एक करेज होता ना जी, वो करेज आपके पास होना चाहिए। If you are blaming B one six one seven point two variant for all the deaths, please order an audit, order an audit into the functioning of the microbiology lab जहां सारी टेस्टिंग होती थी। कौन लोग टेस्टिंग कर रहे थे, किनको टेस्टिंग की इजाजत दी गई, कौन लोग माइक्रोबायोलॉजी लैब के जिम्मेदार थे, और क्यों आपको कोबास की मशीन को जि-, जिस समय नई मशीन आपने जो अभी इंस्टॉल की है उस मशीन की इंस्टॉलेशन में पुलिस का क्या काम, पुलिस वहां पे क्यों आई, ये भी आपको मालूम करना चाहिए। ये सब चीजें मालूम करने, क्यों? क्योंकि अगर आपको थर्ड वेव के लिए अपने आप को तैयार करना है तो फिर तो आप थर्ड वेव में भी यही कहेंगे, आप कहेंगे जी बाकी तो सब हमने कर लिया था, ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न एक नया आ गया है जिसकी वजह से सारा काम खराब हो गया, वरना हम तो बिल्कुल तैयार थे, वेल इक्विप्ड थे। So this is not the way to fight against a virus. The best way to fight a virus is accepting कि आपके पास क्या-क्या कमियां हैं।
उसके बाद उनको रिड्रेस करने की कोशिश करना और उसके बाद मानना ये चीज़ को कि हाँ जी हमारे पास नर्सेज की कमी थी, हमारे पास स्टाफ की कमी थी, हमारे पास पल्मोनोलॉजिस्टों की कमी थी, हमारे पास इक्विपमेंट की कमी थी, हमारे पास ये सब कमियां थी। मानना इन सब कमियों को, जब आप इनको एक्सेप्ट करते हैं ग्रेसफुली तो तब जाकर आप तैयार होंगे अगली वेव के लिए। लेकिन अगर आप ये कहेंगे कि जी फलां को चुप करा दो हमारा काम हो जाएगा, फलां बोलना नहीं चाहिए हमारा काम हो जाएगा, तो इससे होगा क्या कि लोग तो खामोश रहेंगे, कुछ नहीं बोलेंगे, लेकिन।